दोस्तों हम सबको पता है कि बात चीत करना एक कला है लेकिन हमें लाइफ में कहीं भी या कला सिखाई नहीं जाती ना ही स्कूल में ना ही कॉलज में कितनी बार हम किसी पार्टी में जाते हैं तो अकेले बैठे रहते हैं अगर कोई साथ बैटा हो तो उससे बात सुरूर नहीं कर पाता कई बार तो सोचते हैं कि किस टॉपिक पर बात करें कभी-कभी या भी सोच लेते हैं कि साथ सामने वाले को बात करना पसंद नहीं होता लेकिन दोस्तो ऐसा नहीं होता सब को बात करना पसंद होता है इसी से भी मिलते वक्त हमारे facial expression ही सामने वाले person को show करते हैं कि हम उनसे मिलने में comfortable है या नहीं है इसमें हमारी smile सबसे बड़ा role play करती है सही smile सामने वाले person को हमारे बारे में अच्छा feel करवा सकती है या फिर हमें एक fake person की तरह दिखा सकती है जो हमेशा हर किसी को देख कर smile करता है पहली बार में ही अपने आपको genuine और real person दिखाने के लिए आप कभी भी किसी से मिले तो तुरंद smile ना करें दो सेकेंड उसकी face को देखें और फिर एक बड़ी responsive smile करें ये technique सामने वाले person को भरोसा दिलाएगी कि आपकी smile genuine है और सिर्फ उसके लिए है इस technique का smile दुनिया के कुछ highly effective people भी करते हैं आपने notice किया होगा कि कुछ लोग बात करते समय आई contact नहीं करते हैं इसके बजाए इधर उधर देखते रहते हैं ये चीज सामने वाले person को सो करती है कि आपका कोई interest नहीं है उनकी बातों में इसलिए आप सामने वाले person की आँखों में देख कर बात करें खान रखें घूरना नहीं है बलकि आपको naturally उनसे आई contact करके सो करना है कि आपका interest है उनकी बातों में